केड केम टुटोरियल में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे स्विप्ट कट टूल क्या है और इसे किस तरह इस्तमाल करते हैं किसी भी सॉलिड मॉडल के अंदर एक पाथ कट करने के लिए तो चलो देखते हैं पहले हम अपना जो कट करना चाहते हैं वो ड्रॉ करते हैं उ ऊपर टॉप प्लेइन पे इस सेलेक किजिए इसकेज नॉर्मल इसलेक कीजिए अब हम एक सर्कल चोज करेंगे और एक सर्कल हम अपना प्रोफाइल जो है एक सर्कल बनाएंगे रिमेंबर रखहें इसके पैर्ले रख़िए ताकि हमें आजानी हो आगे हमने ये circle बनाया है अब हम exit जाते हैं इस sketch से अब हम देखते हैं कौन सी plane इस circle के perpendicular होती है front plane ठीक है तो हम choose करते हैं front plane front plane sketch normal यह हमारा top पे हमारा circle है हम एक section view देखते हैं पहले यह हमारा front view section view है ओके यह हमारा internal cutout है यह देखिए अब हम choose करते हैं spline यह हम एक path draw करते हैं यहां से normal करके अब exit जाते हैं spline से यह हमने अपना एक path create कर लिया यह देखिए एक path हमारा create हो गया profile create हो गया अब हम exit जाते हैं अब हम इसका इस्तेमाल करेंगे देखिए swift tool का और कैसे हम एक profile कट करते हैं swift command पहले हम profile select करेंगे तो यह circle हमारा profile है उसके बाद हम path select करेंगे तो path यह हमारी spline है यह देखिए जैसे हमने दोनों select किया यह ready हो गया कट होने के लिए इसमें बहुत सारे options हैं हम यह option बाद में देखेंगे option curved यह सारी चीज़े हम बाद में देखेंगे thin options select किजी ओके यह देखिए आपका profile ready हो गया आपका profile cut हो गया एक round circle एक half circle हमने बनाया और वो cut हो गया full circle बनाया sorry अब हम इससे section को uncheck करेंगे यह देखिए आपका full circle swift cut tool की मदद से हमने एक circle एक line cut की वो ready हो गई उमीद करते हैं यह video आपका पसंद आया होगा इसे share करना और like करना ना भूलिए धन्यवाद